हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ saate saag की रेसिपी। इस रेसिपी को हम प्रेशर कुकर में बनाएँगे, वो भी एकदम आसान तरीके से। और आप लोग इस साग को कौन सा नाम से जानते हैं और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों को ये साग ज़रूर बना के खाना चाहिए क्योंकि इसमें विटामिन रहती है। साग को हम अच्छी तरह से छील दिए हैं, जो ऊपर का डंठल है इसको हम हटा दिए हैं और इसको हम अच्छी तरह से धो लिए हैं। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं और आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। को बनाने के लिए यहाँ पर हम कुकर चढ़ा दिए गर्म होने के लिए। कुकर को हम गर्म होने देंगे। और देखिए हमारा कुकर गर्म हो गया है। अब इसमें डाल देंगे सरसों तेल और तेल को भी हम गर्म होने देंगे। देखिए हमारा तेल गर्म हो गया है। अब इसमें डाल देंगे जीरा। यहीं पर डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च और हम जीरा को चटकने देंगे। और देखिए जीरा चटक गया। अब इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज और अब डाल देंगे लहसुन बारीक कटा हुआ और हरी मिर्च बारीक कटा हुआ और इसको हम चला देंगे। इसको जब तक भूनना है तब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। और देखिए हमारा प्याज और लहसुन अच्छी तरह से भुन गया है और इसका कलर भी अच्छी तरह से चेंज हो गया है। अब इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ टमाटर और टमाटर को भी हम अच्छी तरह से मिला देंगे और हम गैस को मीडियम रखेंगे और दो मिनट तक भूनेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। और देखिए दो मिनट हो गया है और हमारा टमाटर अच्छी तरह से भून गया है। अब इसमें डाल देंगे saate saag और आप लोग ऐसे भी डालिएगा तो ये अच्छी तरह से गल जाएगा, काटने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। और अब हम चला देंगे ताकि हमारा टमाटर और प्याज ना जले। अब हम सारा साग को डाल देंगे। अब इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब हम हल्का पानी डालेंगे और इसको हम चार मिनट तक हाई फ्लेम पर ढक के रख देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। चार मिनट हो गया है, अब हम ढक्कन को हटा देंगे और देखिए साग को अच्छी तरह से सुखा दिया है और हम चला देंगे। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और चार सीटी लगाएँगे और गैस को मीडियम रखेंगे। और देखिए चार सीटी हो गया और गैस को भी हम बंद कर दिए हैं और कुकर का प्रेशर भी हम निकाल दिए हैं। अब हम ढक्कन खोल देंगे। अब हम दाल घोटने वाला से अच्छी तरह से चला देंगे। और देखिए हम अच्छी तरह से चला दिए हैं और देखिए हमारा साग एकदम बन के तैयार हो गया है। आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हंड्रेड परसेंट है कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। आशा करती हूँ कि आप सबको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलिएगा। अब हम अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।